असलाम लीकूं मैं हूँ फराहसन और मैं आपको जावेद पबिशर्स में खुशाम दीद केती हूँ आज हम बढ़ेंगे 3 प्रस चरनल नॉलिज का यूनेट नंबर 1 वेजी टेबल्स आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वेजी टेबल्स यानि सब्जियां तो आज हम मुक्लिफ सब्जियों के बारे में बात करेंगे और बचों को इनके बारे में नॉलिज देंगे तो आएए चल रहे हैं अपनी लेशन वेजी टेबल्स की तरफ Dear students, topic is vegetables, आज हम मुख्निफ सबजियों के बारे में पढ़ेंगे कि कौन-कौन सी सबजियां हैं और हमारे लिए फाइदे मन है Number 1, look at the first picture, फैले तस्वीर में देखिए, potato यानि आलू आलू जो है वो एक सबजी है और हम इसे मुख्निफ खानों में इस्तमाल करते हैं पकाते हैं और ये हमें बहुत सारे vitamins प्रोवाइड करता है Number 2, onion यानि प्यास, कोई भी खाना हम प्यास के बगएर नहीं पका सकते हर खाने को बनाने के लिए प्यास बहुत जरूरी होता है और ये हमारे लिए बहुत फाइदा मन भी होता है Number 3, ginger यानि अद्रक, अद्रक भी हम खाने में इस्तमाल करते हैं और ये हमारी हडियों के लिए बहुत मुफीद होता है Number 4, carrot यानि गाजर, गाजर भी हम खाने में इस्तमाल करते हैं यानि हम इसे पका कर खाते हैं और गाजर को खरगोश भी बहुत पसंद करता है नमबर फाइव रेडिश यानि मूली, मूली भी एक सबजी है जिसे हम खाते हैं और इसे हम कच्चा भी खा सकते हैं और पका कर भी खा सकते हैं और ये हमारे लिए बहुत ज्यादा फाइदे मन भी है नमबर सिक्स, पीस यानि मटर, मटर जो हैं वो भी हमारे लिए बहुत ज्यादा फाइदा मन होते हैं और हमें ताकत भी देते हैं और हम इने पका कर खाते हैं नमबर सेवन, कैबेज, कैबेज यानि बन गोभी, आपने सैंडविच तो खाया होगा, तो बन गोभी जो होती है, इसका सैंडविच भी बनता है, तो ये हमें बहुत सारा आइरन प्रोवाइड करती है नमबर एच, टर्निप, टर्निप यानि शल्जम, शल्जम भी एक सब्री है, जिसे हम पका कर खाते हैं नमबर नाइन, गार्लिक, यानि लसन, लसन को भी हम अपने रोज मरा के खानों में इसकामाल करते हैं, और ये हमारे लिए बहुत ज्यादा फाइदा मन होता है जितने भी वेजिटेबल्स, जिन सब्जियों की तस्विरे यहाँ पे दी गई है, आपने उनके लेटर्स को इकच्छा करके वेजिटेबल्स का नेम्स यहाँ पे बच्चों से मेंशिन करवाना है डियर टीचर्स, आज के टॉपिक में हमने मुक्तिफ सब्जियों के बारे में पढ़ा और हमने ये भी पढ़ा कि ये सब्जियां हमारे लिए किस तरह से फाइदा मन हैं, बच्चों को मजीद सब्जियों के बारे में भी नॉलिज दे अपना बहुत सारा खयाल रखिएगा जुड़े रहें बोलती किताबों के साथ